हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे NOR और WAS के बीच में जो t20 blast का आज के दिन का सेकंड मैच खेला जाएगा। अच्छे से कवर करेंगे, विद स्टैट्स देखेंगे भाई कौन कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, किसको कैप्टन करना अपनी टीम में और अपनी टीम में वाइस कैप्टन किसको करना, ये सारी चीज़ें कवर करेंगे ताकि आप लोग यहाँ पे एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना के ईजिली एक तरफा विन कर पाओ। तो कोई भी स्टैट्स, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो में बताइए, इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े हो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम अगर कोई चेंज करेंगे लास्ट मोमेंट, आपको टेलीग्राम पर सारी अपडेट्स मिल जाएंगे, तो ज्वाइन कर सकते हो। कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं दोस्तों, वेन्यू रहेगा काउंटी ग्राउंड नॉर्थहैम्पटन के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। टोटल इस वेन्यू पे छप्पन टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेज हुए, बत्तीस फर्स्ट बैटिंग ने विन करे, सेकंड बैटिंग ने चौबीस विन करे, आठ मैच यहाँ पे ज़्यादा विन कर रखे है फर्स्ट बैटिंग वाली टीम ने, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं एडवांटेज इस विकेट पे फर्स्ट बैटिंग के फेवर में जरूर दिख सकता है। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक सौ पचहत्तर के आसपास है, मतलब कंडीशन एक बार शायद फिर से आपको इस वेन्यू पे बैटर्स के फेवर में जाते हुए दिख सकती है, क्योंकि एक सौ पचहत्तर का एवरेज स्कोर किसी भी टी ट्वेंटी मैच में भाई काफ़ी बड़ा स्कोर होता है। ठीक है, यहाँ पे सबसे जो बड़ा स्कोर वो नॉर्थहैम्पटन साइरे की टीम के नाम है दो सौ सत्ताईस रन, और जो सबसे कम स्कोर है वो यहाँ पे एल ई आई की टीम ने कर रखा है केवल एक सौ ग्यारह रन। ओवरऑल मिला के देखोगे अकॉर्डिंग टू स्टैट्स भाई मेरे हिसाब से यहाँ पे एक सौ सत्तर एक सौ पचहत्तर का विकेट आपको जरूर मिल जाएगा। स्कोरिंग पैटर्न में भी देखोगे एक सौ नब्बे प्लस सोलह बार स्कोर बन चुका है और एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में सत्रह बार। अब दोनों को अगर हम लोग ऐड करेंगे ना, टोटल तैंतीस मैच आपको ऐसे मिल जाएंगे जहां पे एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर बना है। तो आप लोग इससे भी ये समझ पाओगे कि यहाँ पे जो कंडीशंस होंगी वो बैट्समैन के फेवर में कहीं ना कहीं आपको जाते हुए जरूर दिखेगी। मतलब एक बार फिर से आप लोग इस मैच में बड़े स्कोर की उम्मीद करके जरूर चल सकते हो और उसी हिसाब से फिर आपको जो है अपना टीम कॉम्बिनेशन भी यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। रिसेंट मैचेस में देख लो कितना स्कोर यहाँ पे देखने को मिला। लास्ट मैच छब्बीस मई को हुआ था, नॉर्थहैम्पटन की टीम ने एक सौ सैंतीस करे, लेकिन दुर्रम की टीम ने बिना किसी विकेट के यहाँ पे चेज कर दिया। तो मतलब विकेट तो भाई बैटिंग के हिसाब से बहुत बढ़िया है, क्योंकि नॉर्थहैम्पटन साइरे की जो टीम है वो बहुत ज़्यादा खराब क्रिकेट खेल के गई, क्योंकि एक सौ सैंतीस पे इस विकेट पे मेरे हिसाब से बहुत कम स्कोर ये था, कम से कम एक सौ सतहत्तर के आसपास इनको स्कोर जरूर करना चाहिए था। इनके अपोजिट अगर आप लोग देखोगे दुर्रम यानी कि डी की जो टीम है उसने देखो भाई एक तरफा यहाँ पे मैच को विन कर लिया बिना किसी विकेट के। तो समझ लो इस चीज़ को कि विकेट यहाँ पे काफ़ी बढ़िया देखने को मिल सकता है। उसके बाद में सेकंड मैच देखोगे, ये भी दो हज़ार तेईस का मैच है, जहाँ पे वोर्सेस्टर की टीम ने एक सौ छियानवे करे, नॉर्थहैम्पटन साइरन ने यहाँ पे एक सौ इक्यासी रन करे। दोनों पारियों में बहुत बढ़िया स्कोर बना, मतलब कंडीशन एक बार फिर से बैट्समैन के फेवर में गई थी। थर्ड मैच में देखोगे ये दो हज़ार बाईस का मैच है, यॉर्क सायरे ने एक सौ नब्बे करे, यहाँ पे नॉर्थहैम्पटन साइरे की टीम एक बार फिर से उतनी अच्छी बैटिंग नहीं कर पाई और केवल एक सौ अट्ठाईस पे पूरी टीम यहाँ पे ऑल आउट होकर चली गई। लेकिन अदर टीम्स देखोगे ना तो यहाँ पे स्कोर्स बने हैं।
dur की टीम ने बिना किसी विकेट के चेज किया। वोर्सेस्टर सायरे की टीम ने एक सौ छियानवे करे, नॉर्थहैम्पटन सायरे ने भी एक सौ इक्यासी करे, बैटिंग के फेवर में चीज़ें गई। यहाँ पे देखो यॉर्क सायरे ने एक सौ नब्बे बहुत बढ़िया स्कोर किया, लेकिन मैं ये कहूँगा कि नॉर्थहैम्पटन सायरे की जो टीम है उसने बहुत ज़्यादा खराब बैटिंग करी। चलो चेज नहीं भी करते तो कम से कम भाई एक सौ सत्तर, एक सौ पिचहत्तर के आसपास तो स्कोर मेरे हिसाब से करना चाहिए था। उसके बाद में हेड टू हेड मैचेस में दोनों टीम्स के बीच में उन्नीस मुकाबले हुए। नॉर्थहैम्पटन सायरे ने नौ विन करे, वॉरविक सायरे की टीम ने भी नौ मैच विन कर रखे। दोनों टीम्स आपको इक्वल देखने को मिलेगी, कोई भी डिफरेंस आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। लास्ट मैच दोनों टीम्स के बीच में दो हज़ार बाईस में हुआ था। NOR ने दो सौ ग्यारह करे, वॉरविक सायरे ने चेज कर दिया दो सौ तेरह बना के। सेकंड मैच में देखोगे वॉरविक सायरे ने दो सौ सात करे, नॉर्थहैम्पटन सायरे उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, केवल इक्यासी के स्कोर पे पूरी टीम ऑल आउट होकर चली गई। और उसके बाद में अगर थर्ड मैच की बात करेंगे जो कि दो हज़ार इक्कीस का मैच है, इसमें भी आप लोग एक चीज़ देखोगे वॉरविक सायरे ने एक सौ इकहत्तर करे, सॉरी इक्यानवे रन करे और यहाँ पे नॉर्थहैम्पटन सायरे की टीम एक सौ तिहत्तर रन कर पाई थी। तो मतलब पिछले जो तीन मुकाबले दोनों टीम्स के बीच में खेले गए उसमें भाई WAS यानी कि वॉरविक सायरे की टीम ने एक तरफा यहाँ पे जीत हासिल करी है। लेकिन देखो प्लेयर चेंज होते भाई हर सीजन में, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे उसके बारे में आगे बात करेंगे। यहाँ जाओ मेन चीज़ जो स्टार्ट होगी ना वो अब आपको पता लगेगी कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले NOR यानी कि नॉर्थहैम्पटन सायरे की टीम की बात करते हैं। इनकी साइड से देखोगे सबसे पहले भाई आर वेस्ट कोनल एस जो है आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। तीन मैच में 89 रन से साढ़े उनतीस के आसपास इनका एवरेज है। क्रिस लिन नॉर्मली देखोगे काफ़ी तगड़े प्लेयर है, हिट एंड मिस वाले प्लेयर है, चल जाए तो भाई बहुत बड़ी पारी भी आ सकती है, ना चले तो शायद आपको सस्ते में निपटते हुए भी दिखेंगे, लेकिन अब तक उतनी बढ़िया परफॉर्म नहीं देखने को मिली। तीन मैच में केवल फिफ्टी नाइन रन से साढ़े उन्नीस के एवरेज के साथ में डेविड विली ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी लेके चल सकते हो, नॉर्मली बंदे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन इनको करते हुए जरूर दिखेंगे। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, चार ओवर कम से कम अपने पूरे कर सकते या फिर तीन ओवर तो एटलीस्ट आपको जरूर इनकी साइड से देखने को मिल जाएंगे। तीन मैच में 68 रन है, बाईस का एवरेज है, दो विकेट निकाल चुके हैं और अब तक तीन मैच में इन्होंने दस ओवर की गेंदबाजी करवाई है। मेन प्लेयर अपनी टीम के चार ओवर मेरे हिसाब से तो कंप्लीट करने चाहिए, बाकी अगर चार ओवर नहीं भी करेंगे तो एटलीस्ट आपको ये तीन ओवर तो जरूर यहाँ पे करते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद में सैफ जेब रहेंगे, तीन मैच में सिक्सटी सेवन रन से साढ़े तैंतीस का एवरेज है, लगभग ढाई ओवर इन्होंने गेंदबाजी करवाई है। मेन गेंदबाज नहीं है लेकिन बीच में एक दो ओवर डालने जरूर आ सकते हैं। उसके बाद में जोसुआ कोप रहेंगे, तीन मैच में फोर्टी टू रन से चौदह का एवरेज है, तीन ओवर की गेंदबाजी, ना तो मेन गेंदबाज है, बल्लेबाजी में भी कुछ खास परफॉर्मेंस अब तक करके नहीं दिखाया। उसके बाद में मैकमैनस रहेंगे, तीन मैच में छियालीस रन से तेईस का एवरेज है। टॉम टेलर ने देखो दस ओवर गेंदबाजी करवा के पांच विकेट्स लिए हैं, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा, स्टार लगा लेना, चार ओवर कंप्लीट करने वाला एक गेंदबाज आपको मिलेगा। और ये देखो ये वाले जो स्टैट्स है ना, ये जो मैं आपको ओवर्स बता रहा हूँ ना, ये आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे भाई टीम बनाने में, क्योंकि अगर आपको ये पता होगा ना कि कौन मेन प्लेयर रहेगा, कौन अपने चार चार ओवर कंप्लीट करेगा, तो आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना पाओगे, ठीक है। तो टॉम टेलर ने देखो तीन मैच में दस ओवर की गेंदबाजी करवा के पांच विकेट्स निकाले, मतलब अच्छी गेंदबाजी कहूंगा मैं इसको। उसके बाद में जेम्स सेल्स रहेंगे, दस ओवर में सिर्फ एक विकेट है, ओवर जरूर अपने कंप्लीट कर रहे हैं लगभग, लेकिन भैया गेंदबाजी में विकेट उतने ज़्यादा नहीं निकाल पाए। एंड्रू टाई मेन है, स्टार लगा लो, ये तो अपनी टीम में आपको जरूर पिक करना है। दस ओवर की गेंदबाजी, तीन विकेट इनके नाम है। उसके बाद ग्रेमे वाइट रहेंगे, पाँच ओवर डाल के सिर्फ एक विकेट इनके नाम है। हेल्ड्रिच के नाम तीन ओवर में सिर्फ एक विकेट है, ठीक है। गेंदबाजी इनकी थोड़ी सी बढ़िया आपको जरूर दिखेगी, लेकिन विकेट इनके गेंदबाज जो है वो ज़्यादा नहीं निकाल पाए। इनके मेन गेंदबाजों की बात करूंगा, डेविड विली रहेंगे। उसके बाद में नीचे आओगे यहाँ से टॉम टेलर है, जे सील्स रहेंगे, एंड्रू टाई रहेंगे भाई, ठीक है। ये चार इनके मेन गेंदबाज हैं। ग्रेमे वाइट, एल्ड्रिच, ये भी मिलकर आपको दो से चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, बिकॉज इनके पास में आपको सात से आठ बॉलिंग ऑप्शंस मिल जाएगी। तो इतना कन्फर्म है कि भाई किसी ना किसी के ओवर जरूर कटोंगे, बट मेन गेंदबाज अगर आपको चाहिए टॉम टेलर, जेम्स सील्स, उसके बाद में एंड्रू टाई और भाई डेविड विली, ये चार तो अपनी टीम में जरूर पिक कर लेना, ठीक है। बैटिंग डिपार्टमेंट से क्रिस लिन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेविड विली वैसे भी आपकी टीम में आ जाएंगे तो दो प्लेयर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। लेना चाहो वास कैनोलस को आप लोग ले सकते हो, या फिर भैया सैफ जेव या फिर जोशुआ कोब, इनमें से चॉइस आपकी रहेगी, ठीक है। उसके बाद में नीचे आओगे यहाँ पे वोरविक साइरे की टीम की बात करें तो रॉबर्ट येट्स ने देखो साढ़े उन्नीस के एवरेज के साथ में केवल उनतालीस रन करे, एलेक्स डेविस ने छिहत्तर रन करे हैं, अड़तीस का एवरेज है। ग्लेन मैक्सवेल उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं, दो मैच में उनचास रन से साढ़े चौबीस का एवरेज है, पाँच ओवर गेंदबाजी करवा के सिर्फ एक ही विकेट अब तक ये निकाल पाए। सैम एन देखोगे ये बंदा आपको तगड़ी फॉर्म में देखने को मिल जाएगा, तीन मैच में एक सौ छप्पन रन से भाई एक सौ छप्पन के एवरेज के साथ में। लेकिन जो बड़े प्लेयर है वोरविक साइरे की टीम के वो लास्ट मैच में फ्लॉप हो गई हैं, चाहे वो बात हो भाई मैक्सवेल की या फिर बात करें हम सैम हेन की, दोनों प्लेयर लास्ट मैच में बिल्कुल कोलैप्स करके गए थे। लेकिन प्लेयर इंपॉर्टेंट अपनी टीम में जगह जरूर देगा आप लोग। उसके बाद में डी माउजले रहेंगे, आठ ओवर की गेंदबाजी करवा के पाँच विकेट्स इन्होंने निकाले हैं। बैटिंग आएगी श्योरली ये बंदा बैटिंग में भी अच्छी परफॉर्म दे सकता है। उसके बाद में बेंजामिन देखोगे केवल तेईस के एवरेज है, छियालीस रन इनके नाम है। हेनरी ब्रुक्स जिन्होंने लगभग आठ ओवर की गेंदबाजी करवा के चार विकेट अब तक निकाले हैं। उसके बाद में डैनी ब्रिग्स लगभग दस ओवर की गेंदबाजी, सात विकेट इनके नाम, मतलब काफ़ी तगड़ी यहाँ पे गेंदबाजी ब्रिग्स की साइड से हमें देखने को मिली। और अगर यहाँ पे वोरविक साइड पहले गेंदबाजी करना है ना तो ब्रिग्स को आप लोग अपनी team as a differential captaincy vice captaincy में भी ले सकते हो। उसके बाद में क्रेग मिल्स रहेंगे, सात ओवर गेंदबाजी करवा के चार विकेट इनके नाम है। लिंटोट ने नौ ओवर की गेंदबाजी करवा के तीन विकेट निकाले, ठीक है। अब इनके जो मेन गेंदबाज आपको दिखेंगे साफ साफ दिख जाएंगे भाई, ब्रुक्स रहेंगे, ब्रिग्स रहेंगे, मिल्स रहेंगे, उसके बाद में जैक लिंटोट रहेंगे, यहाँ पे डी माउजले रहेंगे, ये इनके मेन पांच गेंदबाज है, ठीक है। अब देखो मैक्सवेल भी बीच में दो से तीन ओवर की गेंदबाजी जरूर करवा सकते हैं। अब मैक्सवेल अगर बीच में दो तीन ओवर डालेंगे तो आप लोग ये मान के चलो किसी ना किसी एक गेंदबाज के ओवर यहाँ पे फिर जरूर कट होंगे, और वो फिर किस हिसाब से कट होंगे, मान लीजिए किसी प्लेयर की अगर ज़्यादा पिटाई होती है भाई फिर उसके ओवर यहाँ पे कट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन मेन चार गेंदबाज आपको मिलेंगे, पांचवी ऑप्शन में आपको माउजले मिलेंगे, छठी ऑप्शन में फिर आपको यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये है भैया वोरविक साइरे की टीम। अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस देखोगे एलेक्स डेविस, मैक्सवेल और भैया सैम हेन, ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मोजले ले सकते हो बिकॉज दो तीन ओवर गेंदबाजी भी करेंगे और अगर एक दो विकेट निकाल भी देते या फिर बल्लेबाजी में भी बीस तीस रन कर देते तो भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बन जाएंगे, ठीक है। बाकी गेंदबाजी डिपार्टमेंट से ये तीन प्लेयर तो आप लोग स्टार लगा के चलना, ठीक है। ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट पिक्स है। अब इनमें से फाइनली आपको किसको पिक करना है वो आप लोग अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हो। मैंने पूरे स्टैट्स आपको बता दिए, हेड टू हेड स्टैट्स देख सकते हो, वेन्यू के स्टैट्स देख सकते हो, ओवरऑल कंडीशन यहाँ पे बैटर्स को फेवर कर सकती है तो थोड़ा सा बैटिंग फेवर भी आप लोग टीम बना सकते हो। अभी चलते दोस्तों डेमो टीम कॉम्बिनेशन में, लेकिन सिर्फ डेमो टीम रहेगी, फाइनल टीम आफ्टर टॉस आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो वहां से Telegram Channel को आप लोग ज्वाइन जरूर कर लेना।
यहाँ से बात करते हैं टीम कॉम्बिनेशन की। सबसे पहले विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट से देखो आपके पास में ना अच्छी अच्छी ऑप्शंस अवेलेबल रहेगी। सबसे पहले अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस देखा जाएगा तो वैकवनलस रहेंगे, उसके बाद में डेविस रहेंगे। दोनों प्लेयर देखा जाएगा बहुत अच्छी ऑप्शंस आपके लिए हो सकते हैं। परफॉर्मेंस के बेस पे भी देखोगे लगभग दोनों ने सेम पॉइंट्स करके दिए, ना तो किसी ने उतना अच्छा मैं कहूँगा ना किसी ने ज़्यादा खराब। फिर भी मैं थोड़ा सा अलेक्स डेविस के फेवर में जाऊँगा। आप लोग अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन चल रहा है ना तो आप लोग यहाँ पे देखो वेस्कनलस को अपनी टीम में ज़रूर ले लेना, ठीक है। अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन जाओ तो, लेकिन मैं फिलहाल यहाँ पे डेविस के साथ में जाऊँगा। बैटिंग डिपार्टमेंट में क्रिस लिन को रखूँगा, सैम हेन को रखूंगा, नीचे आओगे माउजले को रखूंगा, because भाई ये बॉलिंग भी करेगा, हो सकता है विकेट्स निकाल दे, काफ़ी अच्छा अपने लिए पॉइंट करके देके जा सकता है। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट डेविड विली common pick, Maxwell common pick रहेंगे। यहाँ पे देखो मोइन अली के चांस में थोड़े से कम कहूँगा खेलने के, बाकी वोक्स एक मैच ऑलरेडी खेल चुके हैं। नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शंस नहीं मिलेगी, टॉम टेलर के साथ में जरूर जा सकते हो because अच्छी गेंदबाजी करवाई और विकेट्स भी निकाले, ठीक है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में टाई इंपॉर्टेंट पीछे बता चुका हूँ, ब्रिक्स इंपॉर्टेंट। अब देखो यहाँ पे लिंटोट भी आपके पास में एक अच्छी ऑप्शन है जो कि स्पिन आपको करते हुए दिखेंगे, मिडल ओवर के अंदर जरूरत पड़ेगी भाई ले सकते हो। ब्रुक्स ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करवाई और विकेट्स लिए तो मैं इनके साथ में जाऊँगा। अब देखो आपकी टीम में कितने प्लेयर आ जाएंगे बॉस, दस प्लेयर की टीम आपकी क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। अब बचती है फाइनल प्लेयर के सिलेक्शन। लिंटोट को रखना चाहूँ, मिल्स को रखना चाहूँ, इनको ले लो भाई। नीचे आओगे उतनी कुछ खास ऑप्शंस है नहीं। हेल्ड्रिच ने उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया, लेकिन एज ए डिफरेंशियल जाना चाहो तो ले सकते हो। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में ग्रिम में वाइट ट्राई कर सकते हो जो कि एक यूनिक पिक आपके लिए बन सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से कुछ खास ऑप्शंस है नहीं। यहाँ से जोसवा कोप की ऑप्शन आपके पास में रहेगी, सैफ जेब को ट्राई कर सकते हो, रॉबर्ट येट्स को ट्राई कर सकते हो। और अगर आपको थोड़ा सा फिर से सिलेक्शन बेस अगर जाना है तो बॉस आपको ऑप्शन मिल जाएगी वेस्ट कर्नलस की, मतलब दो विकेट कीपर आप लोग अपनी टीम से पिक करके चल पाओगे, ठीक है। ये फिलहाल ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है। अगर कोई भी चेंज करूंगा मैं इस टीम में, टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम अपडेट की जाएगी। टॉस होने के बाद टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, captaincy vice captaincy common picks में तो देखो डेविड विली और मेरे हिसाब से ग्लेन मैक्सवेल मोस्टली बंदे इनको अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलेंगे, because ये भाई बैटिंग और बॉलिंग दोनों आपको करके देने वाले हैं, ठीक है। अदर ऑप्शंस की बात करेंगे, अगर यहाँ पे नोर की टीम आपको पहले गेंदबाजी करते हुए दिखे तो आप लोग टाई के साथ में as a differential captaincy vice captaincy में जा सकते हो। रिस्क टेकर को मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। डब्ल्यू एस अगर पहले गेंदबाजी करे तो आप लोग डैनी ब्रिग्स को या फिर भैया हेनरी ब्रुक्स को अपनी team as a differential captaincy vice captaincy में दे सकते हो, लेकिन ये जो है रिस्की पिक्स रहेंगे। सेफ ऑप्शंस अगर आपको चाहिए डेविड विली मैक्सवेल, ये मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट ऑप्शन है। और थोड़ा सा डिफरेंशियल करना है तो आपके पास में क्रिस लिन की ऑप्शन है, सैम हेन ट्राई कर लो, ठीक है। और थोड़ा सा डिफरेंशियल करना है तो मैं आपको सजेस्ट कर लूँ अलेक्स डेविस या फिर टॉम टेलर में से आप लोग ट्राई करो। देखो सबसे सेफ चाहिए तो विली और मैक्सवेल रहेंगे, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंशियल चलना है लिन और सैम हेन में से ट्राई करो। और थोड़ा डिफरेंशियल करना है अलेक्स डेविस या फिर टॉम टेलर ट्राई करो। और बिल्कुल रिस्की चलना है तो एंड्रू टाई या फिर भाई डैनी ब्रिग्स में से किसी एक को कैप्टन वाइस कैप्टन कर लेना, जो भी टीम पहले गेंदबाजी करना है उस हिसाब से, ठीक है। तो ये कुछ आपके पास में कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन है। सेफ भी आपको बता दी, रिस्की पिक्स किस प्रकार आप लोग पिक करोगे वो भी आपको बता दिया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।